Hi everyone my name is Nidhi Bhatnagar and I welcome you all in this channel. तो आज के वीडियो में हम क्या सीखने वाले हैं? आज हम करेंगे क्लास ट्वेल्थ का द थर्ड लेवल चैप्टर. इस चैप्टर को मैं अभी आपको इंग्लिश टू हिंदी एक्सप्लेनेशन ना देकर सीधा हिंदी में कहानी सुना रही हूँ, सो that आप एक शॉर्ट रिविजन इस वीडियो से बिल्कुल ले सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। President of New York Central और the New York New Haven and Hartford rail road सभी के प्रेसिडेंट से कसम खाएँगे कि वहाँ पर सिर्फ दो ही हैं। क्या हैं दो? चलो कहानी में देखते हैं। और ये सब कसम खा क्यों रहे हैं इन दो के होने की? लेकिन मैं बोलता हूँ वहाँ पर तीन है। अब यहाँ पर सबसे पहले समझो ये मैं कौन है। मैं है मेन करेक्टर हमारा, जिसका नाम है चार्ली। वो कहते हैं तीन लेवल पर मैं गया हूँ क्योंकि मैं तीसरे लेवल पे गया हूँ। बाकी सभी लोग ये कह रहे हैं कि वहाँ पर केवल दो ही लेवल हैं और चार्ली कह रहा है नहीं, वहाँ पर तीसरा लेवल भी है। ये रेलवे स्टेशन के लेवल्स की बात चल रही है यहाँ पर, ठीक है। वो कहता है तीसरा लेवल भी है, मैं तो वहाँ पर गया हूँ। ग्रैंड सेंट्रल स्टेशन के तीसरे लेवल की यहाँ बात हो रही है। मैंने अपना ओबियस स्टेप ले लिया है, यानी कि मतलब मैं अपने मनोवैज्ञानिक से मिल लिया हूँ। अब कहीं ना कहीं सबको ये लग रहा था कि पागल हो गया है क्या, ऐसी बातें कर रहा है। तो उसने कहा नहीं, जो स्टेप ऐसी स्थिति में लेना चाहिए वो स्टेप तो मैंने ले लिया, मैं अपने साइकेट्रिस्ट से मिल लिया हूँ, मैंने उसे थर्ड लेवल के बारे में बताया जो कि ग्रैंड सेंट्रल स्टेशन पर है। अब यहाँ पर चार्ली नाम का करेक्टर है, वो कह रहा है थर्ड लेवल यहाँ पर ग्रैंड स्टेशन सेंट्रल स्टेशन पर है और कोई उसकी बात नहीं मान रहा। तो उसने कहा कि भाई देखो, अगर आप लोगों को लग रहा है कि मैं पागल हो गया, मैं साइकेट्रिस्ट को भी दिखा चुका हूँ, मैं उससे भी मिल चुका हूँ, राइट। अब मैं दिन में सपने देख रहा हूँ, उसने कहा मैं दिन में सपने देख रहा हूँ। किसने कहा? ये मेरे साइकेट्रिस्ट ने मुझसे कहा कि भाई मैं डे ड्रीमिंग कर रहा हूँ। साइकेट्रिस्ट को ऐसा क्यों लग रहा था? उसने कहा कि मैं खुश नहीं था ना अपने जीवन में, तो इसलिए मैं डे डे ड्रीमिंग करने लग गया हूँ। ये मेरी पत्नी नहीं, ये बात मेरी पत्नी को बिल्कुल पागल कर देती है क्योंकि उसे लगता है कि मेरे हर दुख का कारण वो ही है। अब देखो दोनों चीज़ें हैं, बहुत क्लियर तो नहीं दे रखा बट लोगों ने मतलब निकाला इस बात का। ये एक चीज़ ये कि इसकी पत्नी बहुत परेशान है। अब किसी का पति इतनी बहकी बहकी बातें करने लग जाएगा कि बात है थर्ड लेवल है, मैं दुनिया में यहाँ पर कुछ ऐसा दिखाया टाइम ट्रेवल किया है इस आदमी ने, पीछे की तरफ गया, तो अगर ऐसी बातें करेगा तो पत्नी वैसी पागल हो जाएगी, पता नहीं भैया इसको क्या ही हो गया, कैसी बातें करने लग गया है, ठीक है। दूसरा कुछ कुछ लोगों ने ये बताया कि भाई इसकी पत्नी को ये लग रहा है कि कहीं ना कहीं जो मेरा पति है ना, मेरी वजह से मैं इसको परेशान करती हूँ तो ये बहुत ज़्यादा दुखी है और इसलिए ये पागलों की तरह बातें करने लग गया है, ठीक है। अब क्या होता है, बल्कि आज की दुनिया में आ, नहीं यहाँ थे हम लोग और थोड़ा, लेकिन अब मैं मनोवैज्ञानिक जो हैं थोड़ा और विस्तार से समझाते हैं कि ये दुख का कारण आपको नहीं कह रहे हैं, बल्कि आज की दुनिया में इनसिक्योरिटी है, डर है, युद्ध हो रहे हैं, चिंता है और ये सब कुछ है। सो बेसिकली यहाँ साइकेट्रिस्ट जो है इनकी पत्नी को समझाता है कि भाई आप नहीं है इसके दुख का कारण, ये बात नहीं कह रही हूँ मैं, मैं ये कह रहा हूँ कि भाई आज की जो दुनिया है ना, वहाँ पे लोग बहुत परेशान हैं, वहाँ पर युद्ध हो रहे हैं, यहाँ पर लोगों को बहुत ज़्यादा चिंताएं हैं, ये सब बातें हैं और इन सब चीज़ों के कारण ही चार्ली जो है, ये आपका पति जो है बहुत दुखी रहता है। ये बात डॉक्टर चार्ली और उनकी पत्नी को, मतलब डॉक्टर चार्ली जो है, सॉरी ये वाली बात जो है डॉक्टर जो है वो चार्ली और उनकी पत्नी को बताते हैं।
इन सब चीज़ों से बचने के लिए चार्ली डे ड्रीमिंग करता है। मतलब डॉक्टर ये कह रहा है कि युद्ध से, चिंता से, इनसिक्योरिटी से, इन सब चीज़ों से बचने के लिए चार्ली जो है डे ड्रीमिंग करता है। चार्ली बोलता है कि कौन नहीं भागता भाई इन सब चीज़ों से, मतलब कौन अपने दुखों से नहीं भागना चाहता, कौन इन सब चीज़ों के साथ रहना चाहता है कि परेशानी, एंजाइटी के साथ मैं रहूँ। हम जिसे भी जानते हैं वो इन सब चीज़ों से भागना चाहते हैं, लोग इस झंझट से निकलना चाहते हैं, परंतु ये लोग मेरी तरह ग्रैंड सेंट्रल स्टेशन के थर्ड लेवल पर नहीं घूमते। मैं घूमता हूँ, इन लोगों को नहीं पता कि वहाँ पर थर्ड लेवल भी है। अब चार्ली अपनी बात पर अड़ा हुआ है, लेकिन यही कारण है। डॉक्टर चार्ली से कहते हैं कि तुम दिवा सपने देखते हो, यानी डे ड्रीमिंग करते हो, और इस बात से चार्ली के सभी दोस्त एग्री भी करते हैं कि हाँ ये पागलों वाली बातें कर रहा है, बोलता रहता है ग्रैंड स्टेशन पर, सेंट्रल स्टेशन पर थर्ड लेवल है, थर्ड लेवल है, इसको कुछ हो गया। उसके सभी दोस्त कहते हैं कि ये सभी बातें इसी तरफ इशारा करती हैं कि वे इस दुनिया से परेशान है, इसीलिए दिन रात सपने देखता रहता है, क्योंकि किसी को भी नहीं पता कि वहाँ पर थर्ड लेवल है या नहीं है, राइट? मतलब है ही नहीं, ऑब्वियसली कौन ये मानेगा कि आप एटीन सेवेंटी के आसपास के टाइम पर चले गए थे and all something like that. Charlie एक, चार्ली की एक हॉबी होती है, यहाँ पर इस चैप्टर में दिखाया गया है, वो स्टैम्प कलेक्ट करता है। तो वो कहता है कि मेरी भी एक हॉबी है स्टैम्प कलेक्टिंग का, मतलब, और ये एक टेम्प्रेरी छुट्टी है, मेरे जो वास्तविक परेशानियां हैं मेरे जीवन की, उनसे एक टेम्प्रेरी छुट्टी है। हाँ, हो सकता है ये बातें कि भाई वो परेशान है तो, लेकिन वो क्या है, चार्ली को मनोवैज्ञानिक मित्र ये बताता है, चार्ली बोलता है कि माना जीवन में बहुत ज़्यादा टेंशन है, बहुत ज़्यादा डर है, बहुत ज़्यादा परेशानी है, जिस वजह से आपको लगता है कि मैं थर्ड लेवल पर चला गया। और दोस्त लोग तुम भी यही कहना चाहते हो ना कि मैं वास्तविकता से भागना चाह रहा हूँ। चार्ली कहते हैं मेरे दादाजी तो रिफ्यूज़ नहीं जाना चाहते थे, ठीक है, मतलब मेरे दादाजी तो नहीं चाहते थे ना कि वो अपनी प्रॉब्लम से बाहर आए, लेकिन वो भी स्टैम्प कलेक्ट करते थे, रियलिटी से नहीं भागना चाहते थे, क्योंकि उनके ज़माने में तो इतनी टेंशन, इतनी चिंताएं थी ही नहीं, उस समय चीज़ें काफ़ी अच्छी थी, दुनिया बहुत शांति में थी, फिर भी वो स्टैम्प कलेक्शन करते थे। या चार्ली अपनी बात को जस्टिफाई कर रहा है कि अगर मैं स्टैम्प कलेक्शन कर रहा हूँ तो इसका मतलब ये नहीं कि मैं अपनी प्रॉब्लम से भागने के लिए कर रहा हूँ, मुझे अच्छा लगता है भाई, मेरे दादाजी भी तो करते थे, उनको तो नहीं भागना था प्रॉब्लम से, क्योंकि उस समय की ज़िंदगी तो बहुत शांति में थी। चार्ली कहना चाहता है कि मेरे दादाजी जो कि स्टैम्प कलेक्शन, उनका काफ़ी अच्छा स्टैम्प कलेक्शन है, क्योंकि एक पेज पर चार छपने वाले, ध्यान देना, एक पेज पर चार छपते थे उस समय स्टैम्प यूएस में, वो स्टैम्प उनके पास थे, वो सभी स्टैम्प उन पर थे। उनके पास फर्स्ट डे कवर भी आ जाता था। अब यहाँ फर्स्ट डे कवर क्या होता है, जिस दिन स्टैम्प छपा वो पहले दिन का स्टैम्प उनके पास आ जाता था। लोग क्या करते थे, खुद ही को चिट्ठी लिखी, स्टैम्प खरीद के और अपनी एड्रेस पे डाल ली, तो पोस्टमैन जो होता था, जो भी जहाँ पे भी डाकघर होता था वहाँ स्टैम्प लग जाती थी। तो पहले दिन, पहले दिन आपने स्टैम्प खरीदा है और आपके पास पहले दिन वो छप गया है कि हाँ आपके घर आया है एक तरीके से, तो आपके पास फर्स्ट डे कलेक्शन हो जाता है बेसिकली। उनके पास फर्स्ट डे कवर भी होता था। फर्स्ट डे कवर का मतलब होता है आज ही के दिन स्टैम्प इशू हुआ था और आज ही के दिन ले लिया गया। चार्ली कहता है प्रेसिडेंट रूजवेल्ट भी स्टैम्प जमा करते थे, ध्यान देना, प्रेसिडेंट रूजवेल्ट भी स्टैम्प जमा करते थे।
अब ये तो नहीं कह सकते ना कि ये सभी लोग जो स्टैंप जमा करते हैं सभी टेंशन में थे। चलो आप बताता हूँ ग्रैंड स्टेशन पर क्या हुआ, ग्रैंड सेंट्रल स्टेशन पर क्या हुआ था। एक, अब चार्ली अपना पूरा इंसिडेंट बताएगा। एक गर्मियों की रात का समय था, मैं काफ़ी देर तक ऑफिस से काम कर चुका था और काफ़ी जल्दी में था और मैं अपने अपार्टमेंट में पहुंचना चाहता था। उसको जल्दी थी कि बस जल्दी से अपार्टमेंट में पहुंचूं और चार्ली ग्रैंड स्टेशन पर एक सबवे लेने की कोशिश करता है। मैं एक तरीके से नीचे से जाने की कोशिश करता है। वहाँ सबवे जो होता है वो अंडरग्राउंड कुछ रेलवे स्टेशन वगैरह है, क्योंकि इससे वो ट्रैफिक से बच जाएगा और बस के मुकाबले सीधी सी बात है ट्रेन तो जल्दी जाती है। तो ये चार्ली को जल्दी घर पहुँचता है देखा, चार्ली को उसके घर उसके अपार्टमेंट में पहुँचना था जहाँ उसकी वाइफ उसका इंतज़ार कर रही थी। ठीक है, अब मुझे नहीं पता ऐसा मेरे साथ ही क्यों हुआ। मैं तो एक आम आदमी हूँ, मतलब है ना कि मैं ही क्यों ऐसे थर्ड लेवल पे पहुँच गया, मुझे नहीं पता मेरे साथ ही ऐसा क्यों हुआ। मैं तो एक आम आदमी हूँ जिसका नाम चार्ली है, इकतीस साल का हूँ और मैंने जो है क्या किया है, मैंने टैन गैल्बडीन सूट पहन रखा है। ठीक है, ये देख लेना इनकी पिक्स वगैरह ढूंढ के, और स्ट्रॉ हैट पहन रखी थी। ये पूरा तुमको आना चाहिए कि उसने क्या पहन रखा था क्या नहीं पहन रखा था। ठीक है, टैन गैबल्डीन सूट पहन रखा था, स्ट्रॉ हैट पहन रखी थी, फैंसी बैंड के साथ मैंने मतलब बहुत सारे दर्जनों अपने हाथ में एक जैसे पहन रखे थे। उस दौर के लोगों के पास ऐसे होते होंगे। और मैं किसी चीज़ से भाग नहीं रहा था, मैं तो बस नॉर्मली अपने घर जा रहा था। मैं बस चाहता था अपने घर जाऊं, अपनी पत्नी लुइसा से मिलूं। मैं वेंडरबिल्ट एवेन्यू में ग्रैंड सेंट्रल की तरफ मुड़ा और फर्स्ट लेवल की सीढ़ियों तक पहुंच गया, फर्स्ट लेवल तक की, ठीक है, जहां पर बीसवीं शताब्दी की तरह ही ट्रेन मिल रही थी, जैसा कि नॉर्मली टाइम में होता है। फिर वो एक सीढ़ी से नीचे उतर गया, कौन? चार्ली। फिर उसने बताया कि वो सेकंड लेवल तक पहुंच जाता है, वहाँ पर सबवे ट्रेन्स मिल रही थी। सेकंड लेवल पर पहुंचने के बाद मैं एक आर्क, आर्क जैसा दरवाज़ा, मतलब ऐसे जैसे ऊपर से, जैसे आर्क कैसी होती है ऊपर से इस तरीके का बना हुआ दरवाज़ा है ना, ऐसे गोल दरवाजे की तरफ गया, दरवाजे से सिर झुकाकर उसके अंदर घुस जाता हूँ और मैं वहाँ खो जाता हूँ। वहाँ पर खोना काफ़ी आसान था। अब चार्ली समझाते हैं कि उन्होंने ये क्यों कहा कि भाई खोना आसान था, क्योंकि सौ बार ग्रैंड सेंट्रल स्टेशन पे वो गए और हमेशा वो कहते हैं कि मुझे नई सीढ़ियाँ, नए दरवाजे, नए रास्ते मिल ही जाते हैं। एक बार क्या हुआ, एक टनल में वो घुसते हैं जो कि एक मील लंबा था और निकल कर वो बताते हैं कि हम कहाँ पहुँच गए थे, रोजवेल्ट होटल की लॉबी में पहुँच गए थे। मतलब उसमें इतनी सारी जगहें थी जाने की कि कहीं से निकलो कहीं पहुँच जाओ, कहीं से निकलो कहीं पहुँच जाओ। तो वो बताते हैं कि वहाँ खोना जो था बहुत ही आसान था उस टनल में जाके। फिर क्या होता बताते हैं, टनल में वो घुसे और फोर्टी सिक्स स्ट्रीट के सामने एक ऑफिस बिल्डिंग में वो निकला, वो रास्ता जो कि तीन बिल्डिंग छोड़कर था। कभी कभी तो मुझे लगता है, चार्ली कहते हैं कि ग्रैंड जो सेंट्रल है वो एक पेड़ की तरह बढ़ रहा है मतलब इतना बड़ा है वो एक पेड़ जैसे फैल जाता है, जैसे पेड़ की जड़ें फैलती हैं वैसे स्टेशन भी फैल रहा है। अब जड़ें मतलब कहीं कहीं की कहीं निकल जाती हैं तो ऐसे ही सेंट्रल स्टेशन के रास्ते भी कहीं के कहीं निकल जाते हैं। नए कॉरिडोर्स, नई सीढ़ियाँ कहाँ कहाँ बन रही हैं, कुछ समझ नहीं आ रहा था। हो सकता है अभी के समय जहाँ हम बैठकर बातें कर रहे हैं उस जगह भी नीचे से एक टनल बनी हुई हो और हो सकता है उसका रास्ता टाइम स्क्वायर की तरफ जाता हो और दूसरा रास्ता सेंट्रल पार्क की तरफ जाता हो। और ऐसा भी हो सकता है कि ग्रैंड सेंट्रल वास्तविकता में छुटकारा पाने का एक रास्ता हो। ये सारी बातें चार्ली बोल रहा है। ऐसा भी हो सकता है कि मेरे साथ मेरे साथ ऐसा हुआ हो कि मैं थर्ड लेवल तक पहुँच गया हूँ, लेकिन मैंने ये बात अपने मनोवैज्ञानिक दोस्त को नहीं बताई कि वो थर्ड लेवल तक पहुँच गए, ऐसा कुछ हुआ। अभी चुप है ये। जिस कॉरिडोर में मैं चार्ली, जिस कॉरिडोर में चार्ली चल रहा था वो लेफ्ट की तरफ मुड़ने से शुरू होता है। सबसे पहले कॉरिडोर कहाँ शुरू होगा? लेफ्ट साइड में वो मुड़े, फिर नीचे की तरफ जाता है वो रास्ता। चार्ली को लगता है कि वो गलत रास्ते पर आ गया है, लेकिन अभी फिर भी वो चलता रहता है। वहाँ पर कोई और नहीं होता, केवल उसे उसके कदमों की आवाज़ आती है। फिर कुछ दूरी पर उसे शोरगुल सुनाई देता है। फिर वो समझ जाता है कि आगे चलकर उसे खुली जगह मिलने वाली है। लोगों की बात करने की आवाज़ उसे सुनाई देती है। फिर टनल में अचानक शार्प लेफ्ट टर्न होता है और सीढ़ियों से नीचे उतरने के बाद चार्ली थर्ड लेवल तक पहुँच जाता है। ग्रैंड सेंट्रल स्टेशन के थर्ड लेवल पर वो पहुँच जाता है। ग्रैंड सेंट्रल स्टेशन एक पल के लिए उसे लगता है कि वो वापस सेकंड लेवल पर ही आ गया, लेकिन फिर वो उस लेवल को अच्छे से देखता है और पाता है कि वहाँ पर जो कमरे थे वो छोटे थे, टिकट काउंटर भी काफ़ी कम थे, ट्रेन गेट्स भी काफ़ी कम थी और जो इंफॉर्मेशन बूथ था वो लकड़ी का बना हुआ था, जबकि उस समय ऐसा नहीं था, वो पुराने ज़माने की तरह दिख रहा था। फिर चार्ली समझ जाता है कि सेकंड लेवल तो ये नहीं है। इंफॉर्मेशन बूथ पर एक आदमी था जो ग्रीन आई शेड, लाइक चश्मे टाइप आंखों को छिपाने के लिए जो पहनते हैं, आई शेड उसने पहने हुए थे। ब्लैक स्लीव प्रोटेक्टर जैसे बेल्ट टाइप होती है ना, यहाँ पर लगा लेते हैं, वो उसने पहना हुआ था। उस समय लाइट्स भी काफ़ी डिम थी और फ्लिकरिंग कर रही थी, मतलब फड़फड़ा रही थी लाइट्स। लाइट इसलिए फ्लिकरिंग कर रही थी क्योंकि वो काइंड ऑफ लालटेन थी जो जल रही थी, ऐसे तुम्हारे ट्यूबलाइट नहीं था वो, ओपन फ्लेम गैस लाइट जिसे बोलते हैं वो था वहाँ पे। फर्श पर चार्ली को ब्रास का एक थूकदान दिखाई देता है। फिर अचानक से चार्ली की आंखों में एक चमक पड़ती है, क्योंकि वहाँ पर एक आदमी खड़ा था जो अपनी जेब से एक गोल्ड वॉच निकालता है। वो चमक उसकी गोल्ड वॉच से उसकी आंखों में पड़ती है। इसी वॉच की शाइन चार्ली की आंखों में पड़ती है। वो आदमी गोल्ड वॉच का कवर खोलता है, फिर घड़ी में समय देखता है और समय देखकर भौएं चढ़ाता है, थोड़ा सा ऐसे करके फ्रॉनिंग करता है, राइट। वो इंसान एक डर्बी हैट पहने हुए था और चार बटन वाला काला सूट उसने पहन रखा था, जिसके कॉलर काफ़ी छोटे छोटे थे। एक्चुअली उसने आपको समझ, यहाँ आपको समझाया जा रहा है कि वहाँ पर सब लोग पुराने ज़माने के थे। उसकी मूछें हैंडल बार जैसी थी, मतलब जैसे वो सिपाहियों की नहीं होती, ऊपर की तरफ मोड़ देते हैं वो मूछों को, जैसे बड़ी बड़ी ऐसे।
उस शेप की थी। तब मैंने, यानी कि चार्ली कहता है, सब जगह देखा तो पाया सभी लोग एटीन नाइन्टीज़ के समय के थे। मैंने अचानक इतनी सारी दाढ़ी, कान के साइड में बाल वाले आदमी, ऐसी फैंसी मूछे वाले लोग कभी नहीं देखे थे। मतलब अब समझ रहा है कि मैं कहीं टाइम ट्रेवल कर गया हूँ। अब उसको अंदाज़ा लग रहा है कि ये तो उस ज़माने के लोगों में था। जितना कि मुझे थर्ड लेवल पर देखने को मिल रही थी चीज़ें, वो ट्रेन गेट से होते हुए एक, अब क्या देखने को मिलता है उसको कि ट्रेन गेट से होते हुए एक औरत आती है जो कि एक बाहों से फूली हुई एक शॉर्ट ड्रेस पहन लेती है, नीचे स्कर्ट होती है, मतलब जो टॉप होता है उसका वो बाहों से फूला हुआ है काफ़ी, ठीक है, और नीचे से जो है उसने स्कर्ट पहनी हुई है, ऊँचे बटनों वाले जूते उसने पहन रखे हैं। उस लड़की के पीछे मुझे रेलवे पटरी पर एक इंजन दिखाई पड़ता है जो कि करियर एंड एल्स कंपनी का इंजन था। इसको बुक से देख लेना क्या है ये, जिस पर फनल की तरह, जैसे एक फनल होती है ना, जैसे कीप जिसे बोलते हैं, उस तरह की शेप का धुआँ निकालने वाली पार्ट उसमें लगा हुआ था। फनल शेप भी दिखा देती हूँ, कुछ इस तरीके का फनल शेप होता है ये नो, ये इस तरीके का है ना, जिसमें आप सामान डाल के ऐसे अंदर डाल देते हो, इस तरीके का फनल शेप का बना हुआ था। अब ये सब देखकर मैं समझ गया था कि भाई क्या हुआ है, मैं नाइनटीन एटीज़ में पहुँच गया हूँ, मैं समझ गया था। आपने अपने शक को यकीन में बदलने के लिए चार्ली एक अखबार बेचने वाले लड़के के पास जाता है और उस बच्चे के सामने जो पेपर्स का ढेर था उसे देखता है। एक पेपर वाला चार्ली को देखता है जिस पर लिखा था, मतलब एक पेपर चार्ली देखता है, वहाँ पर चार्ली देखता है एक पेपर जिस पर द वर्ड लिखा था, मतलब न्यूज़पेपर का नाम है द वर्ड. अब चार्ली को लगता है कि द वर्ड नाम का पेपर अब छपता ही नहीं है। अब वो समझने लगता है कि वो पहले के समय में आने लगा है। उस न्यूज़पेपर के पहले पेज पर प्रेसिडेंट क्लीवलैंड के बारे में लिखा हुआ था। ये यूएस के प्रेसिडेंट रह चुके थे 1890 के टाइम के आसपास। जब चार्ली थर्ड लेवल के प्रेसिडेंट से प्रेजेंट दुनिया में वापस आता है तो एक पब्लिक लाइब्रेरी में जाता है कि ऐसा फ्रंट पेज जो उसने देखा था वो टाइम पर, वो 11 जून 1894 में छपा था। तो वो समझ गया कि मैं टाइम ट्रेवल करके आया हूँ। मीन्स चार्ली उस समय 1894 में पहुँच गया था। चार्ली तुरंत एक टिकट काउंटर पर जाता है, टिकट खिड़की के पास, अब वापस पास टाइम में जानते हुए कि थर्ड सेकंड लेवल पर पहुँच गया है, वो सोचता है, नहीं थर्ड लेवल पहुँच गया, वो सोचता है कि वहाँ से टिकट खरीद कर अपनी पत्नी लुइसा के साथ कहीं भी अब वो जा सकता है, यूनाइटेड स्टेट्स में जहाँ वो जाना चाहता था घूमने। 1894 में वो दो टिकट खरीदना चाहता था गैल्सबर्ग जगह के, गैल्सबर्ग इलियोस के लिए, जगह के लिए। चार्ली हमसे पूछता है कि क्या आप वहाँ भी गए हो कभी, गैल्सबर्ग इलियोस गए हो, पब्लिक से पूछ रहा है। ये एक बहुत अच्छा टाउन है जिसमें बड़े बड़े फ्रेम वाले खिड़कियों वाले घर होते हैं। घर के गार्डन भी काफ़ी बड़े बड़े होते थे, बड़े बड़े पेड़ हैं जिनकी शाखाएं ब्रांचेस जो हैं रोड के ऊपर छत बना देती हैं। मतलब इस तरीके से ये जैसे ये पेड़ हुआ, ये पेड़ हुआ और इसकी ब्रांचेस आपस में मिलेंगी तो ऐसे छत सी बन जाएगी रोड की।
अब 1894 में गर्मियों की जो शामें होती थी, वो अब से लगभग दुगनी बड़ी होती थी। मतलब रात देर से होती थी, दिन काफ़ी बड़ा हो जाता था। लोग शाम को गार्डन गार्डन में बैठते थे, आदमी सिगार पीते थे और धीरे धीरे बातें करते थे और औरतें पाम लीफ के पंखों से हवा करती थी। हर जगह जुगनू देखने को मिलते थे, जो आज की दुनिया में काफ़ी कम है और दुनिया बहुत शांति में थी, इतनी भाषण नहीं थी जैसी आज है। एक ऐसे समय में जाना जब प्रथम विश्व युद्ध होने में 20 साल का समय हो, द्वितीय विश्व युद्ध होने में लगभग 40 साल का समय हो, गैल्सबर्ग इलियोस में वो जाना चाहता था और अच्छा होगा कि मुझे वहाँ के दो टिकट चाहिए। मतलब उसको लग रहा है कि अच्छा होगा बस दो टिकट मिल जाएँ किसी तरीके से मुझे। टिकट खिड़की पर जो इंसान होता है वो भाड़ा कैलकुलेट करता है। जब ये टिकट लेने जाता है ना, दो टिकट देते तो कैलकुलेट करता है कितने का है। अब और भाड़ा कैलकुलेट करते करते वो मेरे फैंसी बैंड को भी देखता है, लेकिन फिर वो भाड़ा कैलकुलेट करता है। चार्ली कहता है कि मेरे पास इतना पैसा तो था कि मैं दो टिकट ले पाऊँ और एक तरफ के केवल। कहाँ जाना है? गैल्सबर्ग इलियोस जाना है उसे। वहाँ क्या वो और उसकी पत्नी के लिए दो टिकट खरीद रहे हैं एक तरफ का। जब चार्ली पैसे देने के लिए पैसे काउंट कर रहा है तब वो अपना सिर उठाता है तो पाता है कि टिकट काउंटर वाला उसे घूर रहा है। टिकट काउंटर वाला मेरे पैसों को देखकर अपना सर हिलाता है, मतलब ये पैसा नहीं चलेगा, ये क्या है? मैं ऐसे टिकट काउंटर वाला बोलता है कि ये पैसा नहीं है, क्या तुम मुझे ठगने की कोशिश कर रहे हो? तो तुम इसमें सफल नहीं हो पाओगे। फिर वो उसे कैश ड्रॉर खोलता है अपना और दिखाता है ऐसा होता है कैश, ऐसा होता है पैसा। कैश ड्रॉर में पुराने ज़माने की करेंसी थी। वो मनी का साइज़ जो था आज की मनी से आधा कम से कम बड़ा था, काफ़ी बड़े नोट होते थे उस समय। चार्ली जल्दी से मुड़ता है और थर्ड लेवल से बाहर आता है, क्योंकि 1894 की जेल में भी वो जाना कोई अच्छी बात नहीं मानता। मतलब वो ये समझ गया है कि भाई साहब कुछ तो गड़बड़ है, ये मुझे जेल में डाल देंगे, ये सोच के कि मैं कोई फ्रॉडी हूँ, मत कि मैं तो टाइम ट्रैवल करके आया हूँ। चार्ली डर गया था और वो कहीं गिरफ्तार ना कर लिया जाए। तो यही सारी कहानी है जो चार्ली कहता है कि मुझे लगता है कि मैं जिस रास्ते से गया था उसी से वापस आया था। अगले दिन लंच आवर के समय में चार्ली कहता है मैंने बैंक से 300 डॉलर अपने निकाले और उस करेंसी को पुरानी करेंसी में बदलवाने जाता है कि ठीक है मैं पुरानी करेंसी से टिकट खरीद लूँगा, वो सोच रहा है। अब आप अब क्या बात होती है, बदलवाने जाता है तो ये बात सुनकर जो उसका साइकेट्रिस्ट फ्रेंड है ना वो काफ़ी टेंशन में आ जाता है कि अरे यार इसने पैसे निकाल लिए, उसको चेंज करा रहा है, क्या बेवकूफ़ी कर रहा है। उसे पता है आज का कोई यूज़ तो है नहीं, पैसा बर्बाद हो जाना है इसका। अगर आज की करेंसी को पुरानी करेंसी में आपको बदलवाना हो तो आपको थोड़ा सा कमीशन देना होता है, बदल आज भी जाएगी, अब कमीशन लगेगा। अब चार्ली कहता है कि मुझे 300 में से 200 रुपये मिले, 100 रुपये कमीशन कट गया, डॉलर मिले। पर इस बात से चार्ली को कोई फ़र्क नहीं पड़ता क्योंकि वो ना 1894 में जाने वाला था, क्योंकि वो समय तो बहुत सस्ता था, तो इसमें भी बहुत काम बन जाएगा उसका। तो अब वो बताता है कि एक दर्जन अंडे खरीदना उस समय केवल 13 सेंट्स में आ जाता था।
सौ सेंट में एक डॉलर बनता है। लेकिन मुझे फिर भी वो थर्ड लेवल वाला कॉरिडोर नहीं मिलता। आप चार्ली परेशान है। ग्रैंड सेंट्रल स्टेशन पर वो जाता है, उसको कॉरिडोर वो मिल ही नहीं रहा होता, जबकि मैंने बहुत बार प्रयास किया, चार्ली कहता लेकिन नहीं मिला मुझे वो कॉरिडोर। लुइसा ये सारी बातें सुनकर बहुत परेशान थी। अब कोई भी बीवी परेशान होगी ऐसे में। और वो चाहती थी कि मैं वापस से थर्ड लेवल को ना ही ढूंढूं। और मैंने ये सब कुछ छोड़ भी दिया। मैंने फिर से स्टैम्प कलेक्शन पर ध्यान दिया। लेकिन अब मैं और मेरी पत्नी दोनों मिलकर थर्ड लेवल को खोजते हैं। अब ऐसा क्या हुआ कहानी में ट्विस्ट कि अब ये दोनों ढूंढ रहे हैं। पत्नी भी नहीं मान रही थी कि मैं मत ढूंढो, लेकिन दोनों ढूंढ रहे हैं, कुछ तो हुआ होगा। क्या हुआ? ध्यान से सुनना। अब दोनों थर्ड लेवल को ढूंढते क्योंकि अब हमारे पास सबूत है कि थर्ड लेवल है। क्योंकि मेरा मित्र सैम, जो मनोवैज्ञानिक था ना, सैम वेनियर, इसका फ्रेंड, वो गायब हो गया था। अब किसी को पता नहीं कि वो कहाँ गया था, परंतु वो कहता मुझे शक हुआ कि वो कहाँ गया होगा, क्योंकि सैम हमेशा शहर में ही पला बड़ा है। और जब चार्ली सैम को गेल्सबर्ग के बारे में बताता था, जहाँ पे चार्ली स्कूल में पढ़ता था बचपन में, तो सैम को उस मनोवैज्ञानिक फ्रेंड को गेल्सबर्ग की जगह काफ़ी अच्छी लगने लगी सुन सुन के। उसको समझ में आया कि अच्छा ये खोज खाज की लगता है पहुँच गया वहाँ। और ये वही जगह है जहाँ सैम चला गया था 1894 में। अब ये क्या हुआ कि इन्हें क्यों पता लगा कि सैम पहुँच गया? अब क्या हुआ? क्योंकि एक रात जब मैं अपना स्टैम्प कलेक्शन यूं ही छांट रहा था, तभी मुझे पता चलता है, बीच में मैं देखता हूँ, चार्ली कहते हैं, हमें बताते हैं वो कि फर्स्ट डे स्टैम्प कलेक्शन क्या होता है। अब यहाँ पर चार्ली ना थोड़ा सा समझाएंगे पब्लिक को कि फर्स्ट डे स्टैम्प कलेक्शन इन्हें मिलता है, तो वो बता रहे हैं होता क्या है कि जिन लोगों को ये स्टैम्प कलेक्शन का शौक होता है वो कुछ स्टैम्प खरीद लेते हैं जिस दिन वो इशू होता है, फिर ब्लैंक पेपर एनवलप में रखते हैं और खुद को ही पोस्ट कर लेते हैं, और पोस्टमैन को उस पर ठप्पा लगाना लगाना होता है, और फिर ये प्रूफ हो जाता है कि आपने स्टैम्प पहले दिन ही खरीदा था, क्योंकि ठप्पा लग के आपके घर ही आ जाएगा। फर्स्ट डे कवर ऐसे ही बोलते हैं। और एनवलप को कभी भी खोला नहीं जाता क्योंकि वो तो ब्लैंक ही आपको पता ही कोई नहीं खोलता था। जब एक रात वापस कहानी जोड़ो, जब एक रात चार्ली अपने फर्स्ट डे कवर को देखता है तो उन्हें एक ऐसा ही फर्स्ट डे कवर मिला जब वहाँ पर, जो कि नहीं होना चाहिए था क्योंकि वो तो पहले था ही नहीं उनके पास। वो किसी ने उस पर फर्स्ट डे कवर को मेरे दादाजी को भेजा हुआ था, सैम ने भेजा था। मेरे दादाजी गेल्सबर्ग में रहते थे और मेरे दादाजी का एड्रेस एनवलप पर लिखा हुआ था, और ये फर्स्ट डे कवर जुलाई 18 1894 पर यहाँ पर पड़ा हुआ था। सेम पोस्ट मार्क इसके बाद बात को प्रदर्शित करता है कि भाई ये इस डेट का है। फिर भी मुझे बिल्कुल याद नहीं कि इतने सारे दिन तक मेरी नज़र इस फर्स्ट डे कवर पर क्यों नहीं गई। उस स्टैम्प पर प्रेसिडेंट गारफील्ड की इमेज बनी हुई थी। सिक्स सेंट का वो स्टैम्प था, डल भूरे रंग का था, ब्राउन कलर का। जब ये मेल दादाजी के पास आया होगा तब वे उन्हीं के पास रह रहा होगा। फिर उनका कलेक्शन मेरे पास आ गया और मैंने आज इसको ओपन किया और इसके अंदर एनवलप खाली नहीं था, उसमें एक चिट्ठी थी। चिट्ठी पे एड्रेस लिखा था अट्ठारह जुलाई 1894 लिखा था। चार्ली, क्या लिखा था? चार्ली, मैं ये इच्छा कर रहा था कि तुम्हें बोलना सही हो। मतलब जब तुम मुझे बताते थे ना तो मैं ऐसा सोचता था काश ये सही कह रहा हो, ऐसा कोई रास्ता हो, ऐसा हम भी पहुँच जाए। और मुझे तुम पर विश्वास होने लगा और कि तुम सही हो धीरे धीरे। और चार्ली, ये सब सच है, मुझे थर्ड लेवल मिल गया और मैं यहाँ दो हफ्तों से रह रहा हूँ और अभी मैं दिल्लीज एक नीची सड़क पर कहीं एड्रेस देख लेना वहाँ पे किताब में, जहाँ कोई पियानो बजा रहा है वहाँ पे मैं सड़क पे हूँ और यहाँ पर सब बाहर खड़े हुए हैं और ये गाना गा रहे हैं और मुझे आमंत्रित किया जा रहा है शिकंजी पीने के लिए, लेमनेड पीने के लिए। चार्ली और लुइसा, तुम यहाँ पर चले आओ, ठीक है, और ढूंढते रहो उस थर्ड लेवल को जब तक वो तुम्हें मिल नहीं जाता, तुम्हारी मेहनत बर्बाद नहीं जाएगी, मेरा विश्वास है। सैम ने लेटर इन्हें कैसे भेजा होगा? सैम ने क्या किया होगा? सैम को पता था उस समय दादाजी कौन से एड्रेस पर रहे होंगे, क्योंकि वो बचपन का फ्रेंड है। सैम ने चिट्ठी लिखी दादाजी के एड्रेस पर और वो कुछ इस तरीके से घुमा के तुम्हें दिखाया गया कि वो आज दादाजी का कलेक्शन इसके पास है तो इसके पास पहुंच गया। घूम फिर के कहानी का कोई लॉजिक तो है नहीं, ठीक है। ये छीने लग रही है, उन्हें बहुत एक्साइटिंग भी लग सकती है, पर कहानी समझ में तुम्हें अच्छे से आ गई होगी। तो that's all in this video. अच्छी लगे तो लाइक करना, शेयर करना, सब्सक्राइब करना। Thank you.